हेलो प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल है आप सभी के। तो देखिए डियर स्टूडेंट्स, अपने कर रहे थे फिजिक्स में चैप्टर नंबर थर्ड, जिसका नाम है ELECTRIC POTENTIAL या विद्युत विभव। और आज अपने इसका पार्ट नंबर छः discuss करने जा रहे हैं, जिसमें अपने पास दो टॉपिक हैं। पहला जो टॉपिक है वो है आवेशित गोलीय कोश के कारण विद्युत विभव। ठीक है, जैसे आपने विद्युत क्षेत्र की तीव्रता में पढ़े थे ना जो जो पॉइंट, वही पॉइंट आपके यहाँ पे आएंगे अब, कि उसमें आपने गोले पढ़े थे, पहले खोखला गोला आया था, फिर चालक गोला आया था, फिर अचालक या कुचालक गोला आया था। तो बिल्कुल उसी टाइप के सारे डेरिवेशन अपने इसमें करेंगे। तो और दूसरा जो टॉपिक है वो आवेशित चालक गोले के कारण आपको क्या निकालना है, विभव। यानी गोलीय कोश होता है खोखला गोला और नीचे आपको ठोस जो चालक गोला, उसके कारण विभव का मान निकालना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने आज की वीडियो। तो देखिए प्यारे बच्चों, कई स्टूडेंट सोच रहे होंगे कि सर आपने तो जो डेरिवेशन वाले क्वेश्चन कहे थे वो बोर्ड पर करवाएंगे, लेकिन अब आप बोर्ड पर नहीं करवा रहे हो। ठीक है, तो कई स्टूडेंट के दिमाग में ये चीज़ होती है, तो उनको मैं बताना चाहूँगा कि जो आज वाला टॉपिक है ना, ये आपने ऑलरेडी कर चुके हो ये टॉपिक। अब जब मैं करवाऊंगा ना आपको, आपको पता लग जाएगा भी ये टॉपिक तो हमने पहले किया हुआ है। ठीक है, आप सोच रहे होगे भी कैसे किया हुआ है, वह भी आपको पता लग जाएगा। तभी मैंने ये, ये वाला जो डेरिवेशन है बोर्ड पर नहीं करवाऊंगा। नेक्स्ट जो डेरिवेशन, बड़ा डेरिवेशन होगा वो मैं आपको जरूर बोर्ड पर करवाऊंगा। ठीक है, मेरे को पता है कौन सी चीज बोर्ड पर करवानी है और कौन सी आपको नोट्स में करवानी है। तो देखो बुक में जो इस टॉपिक का नाम दिया हुआ है विद्युत विभव का परिकलन या कैलकुलेशन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, यानी अपने अलग-अलग आकृतियों के कारण क्या निकालेंगे, विद्युत विभव निकालेंगे। ठीक है, तो आवेशित गोले या कोश या खोखले गोले के कारण विद्युत विभव, electric potential due to charge spherical shell, इसके कारण आपको पोटेंशियल निकालना है, विभव निकालना है। तो देखो इस टॉपिक को करने से पहले आपको जो विद्युत विभव है उसकी परिभाषा पता होनी चाहिए क्या होती है। ठीक है, तो विद्युत विभव की परिभाषा आपको एक बार मैं दोबारा रिपीट करवा देता हूं, क्या होती है कि अगर अपने क्या करें, अनंत से लेके और किसी बिंदु तक आवेश को लाएं, तो आवेश को लाने में जितना कार्य करना पड़ता है वो कार्य क्या होता है, उस बिंदु पर विद्युत विभव होता है। भी अनंत से पकड़ के और विद्युत क्षेत्र में किसी भी बिंदु तक लाने में जितना उसको कार्य करना पड़ता है वो कार्य क्या कहलाता है, विद्युत विभव कहलाता है। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए भाई, आवेश को पकड़ के विद्युत क्षेत्र तक लाना है अपने को, बस। तो अब देखो आपको क्या है कि एक गोला दिया हुआ है और उस गोले की जो त्रिज्या है वो त्रिज्या आपको यहाँ पे दी हुई है कैपिटल आर त्रिज्या। ठीक है, ये यहाँ लिखना भूल गया मैं, कैपिटल आर त्रिज्या का गोला है। और कैसा गोला है, खोखला गोला है। अब खोखला चालक भी हो सकता है, कुचालक भी हो सकता है, दोनों टाइप के हो सकते हैं जो गोले होंगे, खोखले गोला। ठीक है, तो अब देखो कि एक कैपिटल आर त्रिज्या का गोलीय कोश है या खोखला गोला है, इसे प्लस क्यू आवेश देते हैं, जो इसके पृष्ठ पर एक समान रूप से फैल जाता है। मतलब कि यूनिफॉर्मली उस पर क्या हो जाता है, फैल जाता है एक समान रूप से, जैसे ये चार्ज फैला हुआ है ऐसे फैल जाता है और इसकी सतह पर फैलता है। ठीक है, तो अब इस गोले हेतु अलग अलग स्थितियों पर विभव का मान ज्ञात करते हैं। विभव का मान अपने इसके लिए ज्ञात करेंगे। तो पहले अपने को जो विभव है गोले के बाहर स्थित बिंदु के लिए ज्ञात करना होगा विभव का मान। तो अपने देखो क्या करेंगे कि यहाँ अपने को ये वाला जो गोले का केंद्र O है, यहाँ O गोले का केंद्र है, तो इससे स्मॉल are दूरी पर आपको क्या करना है, P बिंदु लेना है और P बिंदु पर आपको क्या करना है, इस गोले के कारण विभव का मान यहाँ पे निकालना है। ठीक है, तो निकालना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, अनंत से इकाई आवेश को या परीक्षण आवेश को इस बिंदु तक लाना पड़ेगा और उसको लाने में जितना कार्य होगा वो आपका क्या कहलाएगा, विद्युत विभव कहलाएगा। तो अपने ऐसे मान लेते हैं भी ये अनंत वाला बिंदु और अनंत से पकड़ के आप क्या कर रहे हो, एक परीक्षण आवेश को यहाँ पे ला रहे हो P बिंदु पर। ठीक है, तो आपने क्या किया था कि आपको पता है कि जो पहले आपने फॉर्मूला निकाला था बिंदु आवेश के कारण विभव, तो उसमें विभव के लिए आपने क्या यूज किया था, V बराबर क्या होता है, integration of E dot D R होता है और इनफाइनाइट से लेके स्मॉल are तक इसकी लिमिट होती है। स्मॉल are क्या होता है कि उस बिंदु की केंद्र से दूरी होती है, यही थी। तो अब देखो इसमें भी यही फॉर्मूला लगाएंगे। अब आप देखो कि खोखले गोले के लिए बाहर स्थित बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है। मैंने आपको कहा था कि अगर आपको चैप्टर सेकंड आता है तो ये वाला चैप्टर आसान होगा। तो अब अगर किसी को नहीं पता खोखले गोले का, तो खोखले गोले के चारों सूत्र आपको पता होने चाहिए तीव्रता के हर एक केस के लिए। तो अब इस केस में ये खोखला गोला है तो बाहर स्थित बिंदु के लिए जो तीव्रता का सूत्र आपने निकाला था पिछले चैप्टर में, वो आपके पास क्या था, के क्यू बटा आर स्क्वायर और साथ में आर कैप आया था। अब आर कैप क्यों लिया यहाँ पे, वही आपको पता है, क्योंकि ये वाला जो अपने गोले को आवेश दिया है वो आवेश कैसा है, यहाँ पे प्लस आवेश है ये वाला। और आप जो क्यू जीरो आवेश लाते हो वो भी परीक्षण आवेश कैसा होता है, एकांक धनावेश होता है। तो मतलब दोनों यहाँ पे प्लस प्लस के बीच क्या लगता है, प्रतिकर्षण बल लगता है। और प्रतिकर्षण बल के लिए अपने जो आर कैप का मान लेते हैं वो कैसा लेते हैं, प्लस का लेते हैं। ठीक है, तो तभी यहाँ पे आर कैप लिया हुआ है। तो अब इसका मान जब अपने इसमें रखेंगे तो देखो ये सारा फॉर्मूला वही बन गया जो आपने बिंदु आवेश के लिए विभव निकाला था। मतलब आपको यहाँ पे वो वाला डेरिवेशन दोबारा करना पड़ेगा और आगे एक टॉपिक और आएगा जिसमें आपको तीसरी बार करना पड़ेगा ये वाला डेरिवेशन। तो इस डेरिवेशन को तो मैं आपको कहता हूं कि अच्छे तरीके से याद कर लो, अपने दिमाग में बिठा लो भी ये वाला डेरिवेशन कैसे होगा। ठीक है, क्योंकि तीन जगह आता है यहाँ पे ये इस चैप्टर में। तो अब आपको क्या करना है, v बराबर यहाँ पे तीव्रता का मान रखना है, फिर आपके पास आ जाएगा r cap dot D R vector. और ये r cap dot D R vector जब मैंने बिंदु आवेश के कारण विभव निकाला, निकाला था तब वहां पूरी डिटेल में बताया था इसको कि R cap dot D R का अपने जब इसको सॉल्व करते हैं तो डी आर आता है अपने पास, क्योंकि आर कैप का परिमाण तो एक हो जाता है, डी आर वेक्टर का परिमाण डी आर होता है, और कोस जीरो तभी लेते हैं अपने क्योंकि आर कैप और डी आर के बीच जो कोण होता है वो समान होता है, क्योंकि दोनों की दिशा क्या होती है, सेम होती है। क्योंकि अगर मान लो मैं यहाँ पे आर कै आर वेक्टर ये वाला ले रहा हूँ, मैंने यही बताया था, रिपीट कर देता हूँ, तो आर कैप इसकी यूनिट यानी इकाई लंबाई होगी। मान लो ये पाँच मीटर है तो इसकी एक मीटर लंबाई यहाँ पे क्या हो जाएगी, ये वाली आर कैप की वैल्यू हो जाएगी। और जो डी आर वेक्टर होगा वो इसका बहुत ही छोटा पार्ट है, वो आप ऐसे मान सकते हो भी एक सेंटीमीटर है। तो जब आर कैप की दिशा ये वाली है तो डी आर की दिशा भी यही होगी और जो आर वेक्टर की दिशा भी यही होगी, मतलब तीनों की दिशा मैंने आपको कहा था क्या होती है, समान होती है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे दोनों के बीच कोण जीरो तो डी आर आ जाएगा। तो अब के क्यू बटा आर स्क्वायर डी आर आ गया, के क्यू को बाहर लेंगे और आर स्क्वायर को लिख देंगे अपने आर की पावर माइनस दो और साथ में डी आर, ये आ जाएगा। अब आर की पावर माइनस दो का डी आर के सापेक्ष समाकलन करेंगे तो माइनस दो प्लस एक और माइनस दो प्लस एक, तो अब ये हो जाएगा आर की पावर माइनस एक और बटा में माइनस एक, ये वाला माइनस क्या हो जाएगा, बाहर चला जाएगा, ये वाला माइनस बाहर जाके यहाँ पे क्या बना देगा इसको प्लस, और अंदर आर की पावर माइनस एक को मैं यहाँ लिख रहा हूँ एक बटा आर और लिमिट यहाँ पे लगी हुई है। तो अब के क्यू इंटू में क्या आ जाएगा, एक बटा आर माइनस एक बटा अनंत, ये क्या कर दिया, लिमिट का मान यहाँ पे पुट कर दिया, रख दी उसकी वैल्यू लिमिट की। तो ये आ गया के क्यू बटा आपके पास क्या आ गया, आर आ जाएगा स्मॉल are. तो विभव आपके पास बाहर स्थित बिंदु के लिए के क्यू बटा आर आ रहा है। तो बिल्कुल सेम चीज बन रही है, कोई चेंज नहीं आ रहा है इसमें, ठीक है ना, बस सब कुछ सेम है, कोई भी फर्क नहीं है बिंदु आवेश के कारण विभव और इसके कारण विभव। तो अपने क्या है कि वो वाला फॉर्मूला अगर जिसने कर रखा है, जिसको आता है, तो वो बच्चा इसको आराम से कर सकता है। तभी मैंने जल्दी जल्दी करवाया ये टॉपिक, क्योंकि आपको वहां पूरी डिटेल में बोर्ड पर एक एक स्टेप करवा चुका हूं मैं इसका, तो तभी मैंने दूसरी बार इसको नहीं करवाया बोर्ड पर, क्योंकि एक बार ऑलरेडी करवा चुका हूं, तो अब नोट्स पर ही करवा रहा हूं। तो इसको आप लिख के देखना बच्चों। और जब अगर मान लो कि आपने गोले को माइनस क्यू आवेश देते तो यहाँ विभव का मान माइनस के क्यू बटा आर हो जाता, क्योंकि क्यू के साथ भी तब माइनस आ जाता और वो माइनस साथ साथ चल के और यहाँ पे क्या हो जाता, माइनस के क्यू बटा आर आ जाता, ठीक है। अब नेक्स्ट जो टॉपिक है, नेक्स्ट पॉइंट है, वो क्या आ जाएगा, वो आ जाएगा कि गोलीय कोश के पृष्ठ पर स्थित बिंदु के लिए। तो अब स्मॉल are की वैल्यू कैपिटल आर के बराबर हो जाएगी, मतलब जो गोले की त्रिज्या है वही अब स्मॉल are बन जाएगी सतह वाले बिंदु के लिए। तो अब पी बिंदु आपका सतह पर आ गया, तो इसकी दूरी small R is equal to capital R है। तो विभव का मान अब आपको क्या करना है, स्मॉल are की जगह कैपिटल आर रख देना, तो ये आपके पास क्या आ जाएगा, के क्यू बटा कैपिटल आर हो जाएगा विभव का मान, ये हो जाएगा सतह वाले के लिए।
अब तीसरा पॉइंट है भाई, वो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बच्चे सबसे ज्यादा गलती यहाँ तीसरे पॉइंट में करते हैं, ठीक है ना। तो ये वाला पॉइंट आप अच्छे तरीके से समझ लेना, और इस पॉइंट को समझने के लिए मैं आपको स्पेशली कह रहा हूं कि विभव की परिभाषा आपको पता होनी चाहिए, विभव की डेफिनेशन क्या होती है, तब आपको ये समझ आ जाएगा। तो एक बार फिर से मैं विभव की परिभाषा आपको रिपीट करता हूं। क्या होता है विभव? कि अनंत से लेके और विद्युत क्षेत्र में स्थित किसी बिंदु तक लाने में जो आवेश को कार्य करना पड़ता है, आवेश पर कार्य करना पड़ता है, वो क्या कहलाता है? विद्युत विभव कहलाता है, ठीक है। तो अब नए, अब देखो आपका जो बिंदु P है ये अंदर चला गया गोले के, तो अब आपको क्या करना पड़ेगा, अनंत से पकड़ के और यहां P बिंदु तक कार्य आपको करना पड़ेगा, आवेश को लाना पड़ेगा। तो कई बच्चे पता है यहां पे क्या सोचते हैं, कई बच्चे सोचते हैं कि जो खोखले गोले के कारण तीव्रता है, ठीक है, तीव्रता से विभव आता है, ऊपर आपने जो फॉर्मूला निकाला है ये ई डॉट डी आर तीव्रता से विभव आया। तो अब कई बच्चे यहाँ पे पता क्या करते हैं कि वो देखते हैं कि जो खोखले गोले के कारण विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता है वो जीरो होती है, अंदर जीरो होती है, मैंने आपको जीरो करवाया था, तो वो इस ई की जगह जीरो रख देते हैं और वी बराबर जीरो करके आंसर निकाल देते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब देखो विभव आप जीरो कर रहे हो, इसका मतलब ये है भी आपको अनंत से लेके और इस गोले के अंदर अंदर तक आप जब आवेश को ला रहे हो तो आपको कोई कार्य नहीं करना पड़ रहा, ठीक है। तो ऐसा पॉसिबल है क्या? ऐसा कभी भी नहीं पॉसिबल। यानी कि विभव का मान जीरो नहीं होता खोखले गोले के कारण, तीव्रता का मान जीरो होता है, और जीरो कहां होता है? वो ओनली अंदर अंदर होता है। लेकिन आपको जब देखो अनंत से आवेश को लाना पड़ेगा तो ये अनंत तो गोले के बाहर ही होगा, अंदर थोड़ा हो सकता है अनंत बिंदु, क्योंकि ये वाला बिंदु तो मान लो गोले की सतह है, ये तो कैपिटल आर दूरी पर ही आ गई, तो आपका अनंत वाला बिंदु बाहर होगा। तो इस बिंदु से पकड़ के आपको इस पी बिंदु तक लाने में कार्य करना पड़ेगा आवेश को, तो कार्य ये कभी जीरो नहीं हो सकता, तो आपका जो विभव है वो भी आएगा। अब समझो भी कैसे आएगा विभव, तो देखो बाहर तीव्रता का मान अगर मैं अनंत से लेके और यहां इस बाहर वाले बिंदु तक लिखूं तो यहां तो तीव्रता का मान के क्यू बटा आर स्क्वायर है। क्या है? के क्यू बटा आर स्क्वायर है तीव्रता का मान। और अगर मैं अंदर बात करूं तो अंदर वाली तीव्रता जीरो है, मतलब यहां पे जो विभव आएगा वो दो तीव्रताओं के कारण आएगा, क्योंकि देखो अंदर वाली तीव्रता जीरो है तो अंदर वाली तीव्रता ई इनसाइड और बाहर वाली ई आउटसाइड वाली तीव्रता होगी। तो अब आपको जो अनंत से लेके और सतह तक यहां पे जो है वो कार्य करना पड़ेगा, क्योंकि यहां पे तीव्रता का मान है। लेकिन जो सतह से पी बिंदु तक यानी इतनी दूरी तक आपको कोई कार्य नहीं करना पड़ेगा, तो कार्य आपका ओनली इतनी दूरी तक जीरो होगा।
सतह से लेके और उस P बिंदु तक कार्य ज़ीरो होगा। यहाँ तक आपको आवेश को लाने में कोई कार्य नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि अब आवेश पर जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो ज़ीरो है, मतलब उस पर कोई बल काम नहीं कर रहा, तो आवेश जिस गति से आ रहा है उसी गति से आता रहेगा, क्योंकि न्यूटन का नियम अपने को कहता है कि कोई वस्तु पर अगर नेट बल ज़ीरो है, कोई बल नहीं काम कर रहा, तो जिस वेग से वो गति कर रही है उसी वेग से गति करती रहेगी, और अगर स्थिर है तो वो स्थिर ही रहेगी, ठीक है। तो वही चीज यहाँ पे है कि आप ये समझो यहाँ पे कि अनंत से लेके और सतह तक तो आवेश है भाई, इस आवेश जो आवेश आपने दिया है इसका अब इसका प्रभाव यहाँ चारों तरफ है, इसके बस अंदर ही नहीं है प्रभाव, तो मतलब अंदर वाला काम तो जीरो होगा, लेकिन यहाँ अनंत से लेके और सतह तक लाने में तो आपको जो कार्य करना पड़ेगा करना पड़ेगा ना। तो वही चीज यहाँ पे लिखी है मैंने कि गोले के अंदर स्थित विभव की गणना के लिए आवेश को अनंत से लाने पर, अनंत से लाएँगे तो अनंत से सतह तक लाने में कार्य करना पड़ेगा, परंतु सतह से अंदर स्थित बिंदु तक कोई आवेश को ले जाने में कोई कार्य नहीं करना पड़ेगा। तो विभव यहाँ पे दो होंगे, ठीक है। आप यहाँ पे एक चीज और ऐड कर लेना, मैंने ये लिखा है कि ये वाली जो तीव्रता है, ये वाली तीव्रता अपने लेंगे ई, सॉरी इसमें लेंगे ई आउटसाइड वाली, कौन सी लोगे आप, ये ई आउटसाइड लिख लेना, इस तीव्रता के पैरों में ई के पैरों में आउट लिख लेना, और ये लिख लेना ई इन। तो अब देखो यहाँ पे जो मैं लिमिट लगा रहा हूं वो लिमिट कैसे लगा रहा हूं कि आपको क्या करना पड़ेगा, देखो आवेश को स्टार्टिंग में उसकी दूरी कितनी है इस केंद्र से लेके अनंत दूरी है, और जब आप सतह तक ला रहे हो तो सतह तक इस बिंदु की दूरी कितनी है, ये वाली, ये वाली दूरी कितनी हो जाएगी, कैपिटल आर हो जाएगी। मतलब आवेश को अनंत से लेके और कैपिटल आर दूरी तक तो आपको कार्य करना पड़ेगा। अब आप कैपिटल आर तक ले आए तो अब आपको कैपिटल आर से लेके और फिर आपको इस बिंदु तक लाना है, तो इस बिंदु के केंद्र से जो दूरी कितनी हो जाएगी, स्मॉल are. तो स्मॉल are तक जब आप लाओगे तो यहाँ तक लाने में कोई कार्य आपको नहीं करना पड़ेगा, मतलब कार्य का मान जीरो हो जाएगा। तो देखो यहाँ पे अपने दो तीव्रताएँ आ जाएँगी, एक बाहर वाली तीव्रता और एक अंदर वाली तीव्रता। अंदर वाली तीव्रता का मान जीरो होगा। तो अपने यहाँ पे तभी मैंने ये वाला फॉर्मूला लिखा, और ये फॉर्मूला बच्चों आपके आगे भी काम आएगा कि यहाँ दो तीव्रताएँ हैं, एक बाहर वाली, ये वाली तीव्रता आउटसाइड है और ये वाली तीव्रता इनसाइड के लिए है, तो ये वाली तो जीरो होगी इनसाइड वाली। तो अब यहाँ आउटसाइड वाली में आपको पता है कि बाहर जो गोले की तीव्रता होती है वो के क्यू बटा क्या होती है, आर स्क्वायर होती है। और जब आप इस लिमिट को सारे को सॉल्व करोगे तो ये बिल फिर से क्या बन जाएगा, वही आपके पास डेरिवेशन बन जाएगा के क्यू बटा आर वाला। और बट यहाँ पे देखो चेंज क्या है कि यहाँ पहले आप स्मॉल are लिखते थे, अब कैपिटल आर लिखोगे, तो अब यहाँ पे जो आंसर आएगा वो के क्यू बटा कैपिटल आर आएगा। तो आपको पूरा डेरिवेशन करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो डेरिवेशन आप ऑलरेडी पहले कर चुके हो। तो यहाँ पे के क्यू बटा आर माइनस में जीरो आ जाएगा, तो मतलब के क्यू बटा आर आ जाएगा। या आप यहाँ पे अगर ये वाले झंझट में नहीं पढ़ना चाहते तो आप यहाँ पे सीधा लिख सकते हो कि गोले को सॉरी आवेश को गोले की सतह तक लाने में कार्य करना पड़ेगा, अतः विभव का मान ओनली सतह तक होगा, लेकिन सतह से अंदर लेके जाने में कोई कार्य नहीं करना पड़ेगा, अतः विभव का मान V बराबर के क्यू बटा आर. ये भी आप लिख सकते हो अगर आपके ये वाला याद नहीं होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो गोले के केंद्र पर, तो अब कई बच्चे सोचेंगे कि सर यहाँ केंद्र पर क्या होता है, आर का मान जीरो हो जाता है, ठीक है। तो आर का मान जीरो हो जाता है तो तीव्रता जीरो हो जाएगी, तो तीव्रता जीरो हो जाएगी तो क्या होगा यहाँ पे विद्युत विभव का मान क्या हो जाएगा आपके पास, जीरो हो जाएगा। लेकिन बच्चों यहाँ पे फिर से वही खेल है, कौन सा, कि आपको क्या करना पड़ेगा, अनंत से लेके और इस सतह तक लाने में कार्य करना पड़ेगा आपको, क्योंकि यहाँ आवेश स्थित है। लेकिन जब आप अंदर आ जाओगे, अंदर आपके पास कोई आवेश नहीं है, Q का मान आपके पास जीरो है, तो मतलब तीव्रता भी अंदर क्या है, जीरो है। तो अंदर आपको कोई काम नहीं करना पड़ेगा, मतलब यहां भी आपको काम सतह वाला ही करना पड़ेगा अंदर केंद्र तक लाने में। तो तभी मैंने जो फॉर्मूला लिखा है वो सतह वाला लिखा है। कारण क्या है, दोबारा सुन लो, कई बच्चों को नहीं पता लगता भाई अनंत से लेके सतह तक ही कार्य करना पड़ेगा, क्योंकि आवेश जो दिया उसके कारण विद्युत क्षेत्र ओनली बाहर है, अंदर विद्युत क्षेत्र का मान क्या है, जीरो है। तो अंदर जीरो है तो मतलब सतह तक लाने में ही आवेश को कार्य करना पड़ेगा आपको। तो तभी तीव्रता के मान देखो तीन बिंदु के लिए एक जैसे आ रहे हैं, जो इसका क्या था सतह वाला तो उसके लिए, अंदर वाले के लिए और केंद्र वाले के लिए तीव्रता के क्यू बटा आर आ रही है, और ये कांस्टेंट वैल्यू है क्योंकि के भी कांस्टेंट है, गोले को दिया गया आवेश भी कांस्टेंट है और गोले की त्रिज्या भी कांस्टेंट है, ठीक है। तो अब देखो अपने क्या करते हैं, ग्राफ बनाते हैं वी और आर के मध्य है। तो वी और आर के मध्य जब अपने ग्राफ बनाएंगे तो देखो मैं सेंटर से स्टार्ट कर रहा हूं, आर बराबर जीरो के लिए विभव के क्यू बटा R, R greater R less than capital R के लिए तीव्रता क्या आ जाएगी के क्यू बटा आर. ये कौन सा बिंदु है बता सकते कौन सा बिंदु है ये वाला? ये वाला आपके पास है इनसाइड वाला बिंदु, जब गोले के अंदर बिंदु है आपका, ठीक है। तो उसके लिए भी तीव्रता के क्यू बटा सॉरी विद्युत विभव क्या आ जाएगा के क्यू बटा आर. अब जब सतह के लिए आए हुए तो सतह के लिए विभव के क्यू बटा आर, लेकिन जब आप बाहर जाते हो तब आपके पास विभव का मान के क्यू बटा स्मॉल are आता है। तो इस स्थिति में विभव क्या है, स्मॉल are के व्युत्क्रमानुपाती है, ठीक है। तो जब आपने ग्राफ बनाएंगे तो देखो ग्राफ ऐसे बनेगा कि देखो तीन बिंदुओं के लिए आपका मान है तीव्रता का, सॉरी विभव का वो सेम आ रहा है। तो देखो अंदर वाले के लिए, ठीक है, आर बराबर जीरो यहाँ पे हो जाएगा, आर बराबर जीरो वाला ये मूल बिंदु हो जाएगा। तो इसके लिए जो तीव्रता सॉरी विभव का मान है वो क्या आ जाएगा, के क्यू बटा आर. फिर अंदर भी के क्यू बटा आर है तो ये ग्राफ ऐसे चलता रहेगा। फिर जब तक आपका सतह वाला बिंदु आ जाएगा यानी स्मॉल आर कैपिटल आर के बराबर हो जाएगा, उसके लिए भी क्या हो जाएगा, विभव आपका के क्यू बटा आर ही है। लेकिन जब आप सतह से बाहर जाते हो तब आपका जो कार्य है वो क्या होने लग जाता है, कम होने लग जाता है आर के साथ साथ, यानी विभव कम होने लग जाता है। तो विभव देखो कम क्यों होता है, विभव क्या होता है? कार्य होता है। तो जैसे जैसे आप क्या कर रहे हो, इस P बिंदु को ऐसे लेके जा रहे हो बाहर की तरफ, मान लो P बिंदु यहाँ पे है तो तब आपके पास R का मान और बड़ा हो जाएगा, P बिंदु यहाँ पे है तो R का मान और बड़ा, मतलब आप अनंत के पास लेके जा रहे हो। तो अब अनंत से पकड़ के इस P बिंदु तक, मान लो P बिंदु आपका यहाँ पे है तो कार्य कम करना पड़ेगा, और ज्यादा नजदीक आ रहे हो तो कार्य उससे ज्यादा करना पड़ेगा। मतलब जैसे जैसे गोले से आप बिंदु दूर लेके जाते हो आपको कार्य का मान क्या करना पड़ रहा है, कम करना पड़ रहा है, क्योंकि आप अनंत के नजदीक जा रहे हो। ठीक है, अनंत के क्या जा रहे हो, नजदीक जा रहे हो, तो आपके पास विभव का मान क्या हो जाता है, अगर आपसे पूछें अधिकतम मान सतह पर होता है, अधिकतम मान यानी मैक्सिमम मान कहां पे है, सतह पर है, और उसके बाद क्या हो जाता है, सतह के बाहर कम होना स्टार्ट हो जाता है, और केंद्र पर भी और अंदर भी क्या होता है, यही होता है। ठीक है, तो ये क्या आ गया, इसका भी फॉर्मूला आपके पास आ गया विद्युत विभव का। अब नेक्स्ट देखो, जो नेक्स्ट अपना टॉपिक है वो देखो कितना बड़ा टॉपिक है कि आवेशित चालक ठोस गोले के कारण विद्युत विभव, electric potential due to charge conducting solid sphere, यानी गोले के कारण आपको क्या करना है, विभव का मान निकालना है। तो देखो खोखले गोले के, के समान सारे सूत्र, चित्र और ग्राफ, ये लिखा है इसका आंसर मैंने। तो इसका मतलब क्या है कि जो आपने अभी खोखला गोला लिया था बिल्कुल उसी के समान आपको क्या करना है, सारे फॉर्मूले डेरिवेशन इसका करना है। कारण क्या है इसका, क्योंकि आपको पता है कि जो चालक ठोस गोले को जब अपने आवेश देते हैं तो वो आवेश गोले के अंदर ना जाके उसकी सतह पर ही रहता है, और क्यों रहता है इसके बारे में डिस्कस अपने प्रीवियस चैप्टर में कर चुके हैं। ठीक है, तो इसके बारे में जब डेरी आपने डिस्कस कर लिया तो अब आपको क्या करना है, जहां जहां पे खोखला गोला या गोलिया कोश आ रहा है यहां पे, वहां पे आपको क्या कर देना है, बस ठोस चालक गोला कर देना है। इतना काम करना आपको, ठोस चालक गोला बस, बाकी सारे फॉर्मूले, सारे ग्राफ, सारे डायग्राम सब कुछ सेम है। तो ये आपके आज हो गए दो टॉपिक, अपने आज दो टॉपिक कंप्लीट कर लिए हैं। तो इस टॉपिक में कुछ भी नया नहीं था बच्चों, बस थोड़ी बहुत थ्योरी थी जो समझने वाली थी। तो आपको मुझे उम्मीद है कि आपको ये वाला टॉपिक समझ आ गया होगा। अब जो मेन टॉपिक आता है अपना वो आएगा आगे कि जो अचालक ठोस गोले के कारण, ठीक है, वो सबसे बड़ा टॉपिक आएगा, तीव्रता और विभव में सबसे बड़ा टॉपिक वो वाला है, और उसको मैं बोर्ड पर करवाऊंगा आपको। वो आप दिक्कत मत, आप ऐसे मत सोचो कि क्या होगा, वो आपको जरूर मैं बोर्ड पर करवाऊंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अच्छे तरीके से तैयारी करते रहें, वीडियोस को देखते रहें, शेयर करते रहें, सब्सक्राइब जरूर करें मेरा चैनल, और Telegram चैनल के लिंक मैं हर एक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डालता हूं, वहां से आप देख लो, Telegram चैनल ज्वाइन कर लो पीडीएफ नोट्स के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपनी स्टडी जारी रखें एक नई एनर्जी के साथ। Thank you, have a nice day बच्चों।